हमें दावत दिने जाड़ों एंजिनियर रियाद साथ जो जिलाव ध्यक्ष है, मुदफर फुर्च आया हुए है इंसाथ इंसाथ फुर्चे मंच के जिलाव ध्यक्ष है जोर्तार बालियों रस्वाद फुर्च देंगा फकत सोर मचाने से कुछ नहीं होगा फकत सोर मचाने से कुछ नहीं होगा वोटों को हिलाने से कुछ नहीं होगा जिन्दगी के लिए बेमौत मत्ते ही कि हो अहल इमा हो तो मुदी और साह जैसे सहतां के बत्ते कि हो अगर अहल इमा हो तो मुदी जैसे सहतां के बत्ते कि हो तुम जो जाहो तुम जो जाहो जवाने को हिला सकते हो पते की नई तारीक इसी खीना घालत के मैदान से बना सकते हो मुझानों मेरी मां मेरी बेनों इस नाजीश के दर्शे इनकल अभी सलाम प्रेश करता हूं हमारे इंदुस्तान में आज ऐसा मुझ पधान मंत्री मिला लेकिन लागी तापकिस्तानियों के देनी की बापक्ता ये इंदुस्तान ये किसी तरीबाद से बापका नहीं है यह हमारे सब इंगुस्तान लोगा है जो हमारे पुर्गों ने हमारे पुर्गों ने पूल की होली कहल कर पूला से इस मिट्टी को सीजा है हम इसे जारा नहीं देंगे किसी को यह सरकार तरिफार की सरकार इसे खत्व करना चाहती है हम तो फुर्गों नसीब है जो हमारी गंगा जमना तहजीर है यहां राफ परसाद प्रिश्मी में अस्पार्पुल्ह खाल में रोसंसी में इस कूल के इस उतार के सहीद हो गए अंग्रेज्टों ने सुली बंसर चाहती है उसी सहीद को यह खत्म करना चाहती है लेकिन इस तहजीब को हम जाने नहीं देंगे अख नहीं होने देंगे जाए हमारी जान जानी क्या नपरे तुम वली चलाओके तब भी हमज़टे रहेंगे तुम आपी ज़ाएंगे तब भी अंदर करेंगे हमें एक इस पीजे का एक सूच पीजे नहीं होते हैं तुम क्या समझते हो इसो चार कानून पांश करती है तुम पी जाता देंगे तिलको नहीं हत्ते वाले हैं जो इस तरह की अफ्रती मात करता है जो हिंदो मुसल्मान अपर्टे की बात करता है यह आप मुझे समझ में आया जो आप केख्याओं के टीवी पे जो फर्चार चल ला था अज़े आप अचयों का परचार कर रहते की घदे को चलो गुझाओं के रहे हैं आप समझ में आया कि अधियर से आदम ने क्यों आप का लिए जो चार्वी बतल ये गुझाओं के घदों के परचार मत किखे अज समझ में आ रहा है कि घदा कैसा हो का अगीकत नहीं है जो पुचाती गधा इसको समझ नहीं पाया अरे गधा बोलके गधा के पिद्धी काता है गधे से भी बतता रहो अंगे जो से और तुम किस खेट के मुली हो मैं तो उचा कर उसे पुचा कर खा जाओंगा जो जितने मुली हो तो तुम कुछ नहीं पहचा रहा अरे तूपां जाजा हो तो कस्तिया Zhूब जाती है घमन जाता हो तो हस्तिया धुब जाती है तुमें पता नहीं इतने घमन में मत रहो तुहें छिर्फ पाच सालों के लिए जिना है सिर्फ पात साल के लिए पात साथ गुल्यक्ते हुए पात धीर में रही होगा तुम्हारी हस्थिया अप्म हो जाएगी तो कहीं के नहीं रहोगे लेकिन हमारे हिरे ज़्मान लिदी हिंदुतान के सजमी में रहेंगे और आजकल अमीद जो बिरोग कर रहा है वह दलित भी ओधी है तुना होगा आपने इस गभे को पता एक पीन नबाद चला कि जो सिये कानूर दलित भी ओधी है इसे पले पदा नहीं चला था क्या लेकिन दलितो मेरे दलितो भाईयो मेरे हिंदुतान भाईयो मेरी बहलों मैं हिंद भाईयों को भी कहना चाहता हूं इस दलितों को कहना चाहता हूं यह दलित फिरोधी है कि ऐसी सरकार है जो आई थी सबसे पहले अरक्षन गदम करने वाली सरकार यही भी जपी के सरकार है लेकिन जब यह सरकार देखा कि जब